Hello everyone, study with us में आपका स्वागत है। और आज का जो हमारा टॉपिक है वो है आसम अशाब्दिक सम्प्रेषण। और इसके पहले की वीडियो में मैंने आपको सम्प्रेषण बता दिया था, सम्प्रेषण क्या होता है, शाब्दिक सम्प्रेषण, ये मैं पहले ही आपको बता चुका हूँ। तो आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे अशाब्दिक सम्प्रेषण और ये कितने प्रकार के होते हैं। और क्योंकि नए नए सिलेबस में जो अपडेट हुआ था उसमें इसको थोड़ा सा एक्सप्लेन करके दिया गया है, तो इसलिए मैं इस टॉपिक को थोड़ा सा और पढ़ा रहा हूँ। अगर आपने पहले की वीडियो हमारी नहीं देखी है तो आप उसे ज़रूर देखें। लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहां पर यूजीसी NET PAPER 1 का जो है पूरा का पूरा सिलेबस कवर कराया गया है और हर एक टॉपिक पे आपको वीडियोस पे मिल जाएगी। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, तो उसे ज़रूर देखें। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो अशाब्दिक सम्प्रेषण को समझने से पहले हमें सम्प्रेषण को समझना होगा कि जो सम्प्रेषण होता है, सम्प्रेषण का मतलब होता है कि एक व्यक्ति के द्वारा दूसरे व्यक्ति को सूचना पहुंचाना, या कहें कि सूचनाओं का आदान प्रदान जो है वो सम्प्रेषण कहलाता है। एक व्यक्ति ने कुछ कहा, फिर दूसरे व्यक्ति ने उसकी बातों को सुना और सुनने के बाद फिर उसको उसका कहते हैं रिप्लाई किया, या कहते हैं जिसे हम लोग फीडबैक करना, ठीक है ना। ये मैं पहली वीडियो आपको बता चुका हूँ, फीडबैक। तो ये जो प्रक्रिया होती है ये कहलाती है सम्प्रेषण, विचारों के विचारों का आदान प्रदान। अब ये विचारों का जो आदान प्रदान होता है ये दो तरीके से होता है। एक होता है शाब्दिक सम्प्रेषण, शाब्दिक सम्प्रेषण, और दूसरा होता है अशाब्दिक सम्प्रेषण। तो शाब्दिक सम्प्रेषण में क्या होता है कि एक व्यक्ति अपने विचारों को अभिव्यक्त करने के लिए शब्दों का इस्तेमाल करता है, जैसे कि वर्तमान में लोग करते हैं। जबकि अशाब्दिक सम्प्रेषण वह सम्प्रेषण होता है जिसमें शब्दों का प्रयोग जो है वो नहीं किया जाता है और अलग-अलग माध्यम इस्तेमाल किए जाते हैं सम्प्रेषण के लिए। तो आज का जो हमारा वीडियो है वो अशाब्दिक सम्प्रेषण के ऊपर ही है कि अशाब्दिक सम्प्रेषण क्या है और ये कितने प्रकार के होते हैं। तो वीडियो को अंत तक देखें। इस पूरी वीडियो में मैं आपको अशाब्दिक सम्प्रेषण से संबंधित जितने भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वो सारे के सारे बताने वाला हूँ। ओके, तो आशाब्दिक सम्प्रेषण मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है कि इसके अंतर्गत जो विचार होते हैं, जो भावनाएं होती हैं, उन्हें बिना शब्दों के अभिव्यक्त किया जाता है, तो उसे हम बोलते हैं अशाब्दिक सम्प्रेषण। क्योंकि ये माना जाता है कि कई ऐसे विचार, कई ऐसी भावनाएं होती हैं जिन्हें शब्दों के माध्यम से एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति के समक्ष नहीं बता सकता या नहीं व्यक्त कर सकता, तो उसके लिए उसे कुछ अन्य रास्ता या कहें कि कुछ दूसरा माध्यम इस्तेमाल करना पड़ता है अपनी बातों को बताने के लिए। तो इसके लिए हम इस्तेमाल करते हैं अशाब्दिक सम्प्रेषण। यानी कुछ बातें ऐसी होती हैं जिन्हें हम बोल नहीं सकते, सिर्फ और सिर्फ कुछ प्रक्रिया के द्वारा हम दूसरे को समझा सकते हैं, तो उसे ही हम कहते हैं अशाब्दिक सम्प्रेषण। अब ये कितने प्रकार के होते हैं देखते हैं। इसके विभिन्न आयाम हैं। तो पहला जो है जिसे हम कहते हैं काइनेसिस, काइनेसिक्स, इसका इंग्लिश जो होगा वो काइनेसिक्स होगा और हिंदी भी मैंने यहाँ पर लिख रखा है, आप देख सकते हैं। अब ये किस प्रकार का सम्प्रेषण होता है ये देखते हैं। ये होता है गैर मौखिक या गैर शाब्दिक सम्प्रेषण। इसमें क्या होता है कि एक व्यक्ति अपने बातों को दूसरे तक पहुंचाने के लिए शब्दों का प्रयोग ना करके हाव भाव का प्रयोग करता है। हाव भाव आदि काल में हुआ क्या करता था, जो आदि मानव होते थे, जब उनकी भाषा का विकास नहीं हुआ था तो अपने विचारों को अभिव्यक्त करने के लिए वो हाव भाव का ही इस्तेमाल किया करते थे, जिसे हम कहते हैं संकेत की भाषा, ठीक है ना। तो हाव भाव वाली जो भाषा होती है उसे हम कह सकते हैं काइनेसिक्स, ठीक है ना। तो काइनेसिक्स आप याद रखें, ये आदि काल में लोग इस्तेमाल करते थे और आज भी कुछ ऐसे लोग होते हैं जो उसका प्रयोग करते हैं। आपने देखा होगा जो बाधिर लोग होते हैं वो आ, अपनी बातें जो हैं दूसरे व्यक्ति से काइनेसिक्स के थ्रू ही करते हैं, यानी कि इशारों से ही करते हैं। तो ऐसे सम्प्रेषण को जिसमें हम अपनी बातों को हाव भाव से व्यक्त करते हैं तो उसे हम कहते हैं काइनेसिक्स। ओके, दूसरा है मेटा सम्प्रेषण। अब मेटा सम्प्रेषण क्या होता है? इसके अंतर्गत क्या होता है कि वे सभी संकेत आते हैं जिसे जिसमें जैसे कि चेहरे से अभिव्यक्ति और बात करने का लिहाजा इत्यादि ये सब शामिल होता है। इसमें क्या होता है, इसमें किसी प्रकार का हाव भाव नहीं होता। व्यक्ति जो होता है दूसरे व्यक्ति के चेहरे से उसकी भावनाओं को पता करता है या उन, उसके विचारों को जानता है। आपने देखा होगा कई व्यक्ति ऐसे होते हैं जो गुस्से में होते हैं, तो गुस्से में होते हैं तो गुस्से वाले व्यक्ति का चेहरा जो है वो हमें दूर से पता चल जाता है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि हम लोग, हमें उसने ये नहीं बताया कि वो गुस्से में है, हम उसका चेहरा देखकर ये ये जान जाते हैं कि जो व्यक्ति है वो गुस्से में है। तो जब इस प्रकार का सम्प्रेषण होता है तो ऐसे सम्प्रेषण को हम बोलते हैं मेटा सम्प्रेषण। आपने स्माइली देखे होंगे, इसमें क्या होता है, इसमें अगर कोई स्माइली ऐसा है तो हैप्पी होता है, जबकि दूसरा कोई स्माइली अगर होता है, अगर इस तरीके का बनता है तो इसका मतलब वो नाराज हो नाराज है, यानी एंग्री टाइप का आ, हम कह सकते हैं। तो इस ये, ये जो होते हैं, ये साइन जो होते हैं, ये मेटा सम्प्रेषण कहलाते हैं, यानी कि मेटा communication के माध्यम कहलाते हैं, जिसमें हम शब्दों का इस्तेमाल ना करके सिर्फ और सिर्फ चेहरे की अभिव्यक्ति इत्यादि को जानते हैं। तो ये ऐसा सम्प्रेषण कहलाता है मेटा सम्प्रेषण। नेक्स्ट है पैरालिंग्विस्टिक्स सम्प्रेषण। अब इसमें क्या होता है, इसमें जो होता है इसमें स्वर और शब्दों का अध्ययन किया जाता है। स्वर और शब्दों का अध्ययन किया जाता है। यानी कि कभी-कभी ऐसा होता है कि एक व्यक्ति किसी विषय पे बात कर रहा होता है, लेकिन वो उस प, उस विषय में कई ऐसी बातें बोल जाता है जो उस विषय से बिल्कुल संबंधित नहीं होती। यानी कि अगर कोई व्यक्ति बात कर रहा है तो कभी-कभी वो अपने विषय से बहुत ही हटकर विचार देने लग जाता है। तो ऐसे ऐसे आ, हम ये समझ पाते हैं कि जो वो व्यक्ति है उसका जो मस्तिष्क है या कहें कि उसका जो दिमाग है वो उस कार्य में नहीं लग रहा है या उस बातों में नहीं लग रहा है। तो इसे हम कहते हैं पैरालिंग्विस्टिक्स, यानी कि सम्प्रेषण का एक ऐसा तरीका जिसमें हम व्यक्ति की भावनाओं को जानते हैं, तो इसे हम कहते हैं पैरालिंग्विस्टिक। अब यहाँ पर सारे पॉइंट्स लिखे हुए हैं, आप देख सकते हैं। नेक्स्ट है ऑक्यूलेसिक्स, ऑक्यूलेसिस। अब ऑक्यूलेसिस क्या होता है? इसमें जो होता है, इसमें भी सम्प्रेषण ही किया जाता है, यानी विचार व भावनाओं को ही अभिव्यक्त किया जाता है, लेकिन इसमें जो तरीका होता है ये थोड़ा डिफरेंट होता है। इसमें नेत्रों और पलकों का प्रयोग किया जाता है विचारों को व्यक्ति तक पहुंचाने के लिए। आपने देखा होगा कई व्यक्ति जो होते हैं वो आंखों से बताते हैं कि आ, हाँ या ना। आपने देखा भी होगा कि कोई व्यक्ति होता है जो आंख को पलक झपकते हाँ कहता है और ना भी वो आंखों से कर, कर, करता है, तो इसे हम कहते हैं एक्यूलेसिस। तो एक्यूलेसिस में हम आंखों व पलकों का इस्तेमाल करते हैं अपनी बातों को बताने के लिए। हाँ और ना आपने देखा होगा कभी कभार आप हाँ करते होंगे तो पलकों पलकें हिलाते हैं। तो ऐसे सम्प्रेषण जिसमें हम पलकों और आंखों का प्रयोग करते हैं तो उसे हम कहते हैं ऑक्यूलेसिस। नेक्स्ट है हैप्टिक्स। हैप्टिक्स का मतलब क्या होता है? हैप्टिक्स में आता है स्पर्श के द्वारा सम्प्रेषण, यानी ये ऐसा सम्प्रेषण होता है जिसमें हम बोलते नहीं हैं, विचारों को नहीं करते, लेकिन स्पर्श करके बताते हैं। स्पर्श करके बताते हैं। ये भी काफ़ी वर्तमान में प्रचलित है ये तरीका भी। एक व्यक्ति है, अगर एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति की बातों को नहीं सुन रहा होता है, कुछ नहीं करता, तो हम उसे टच करते हैं और उसे, या फिर वो कुछ और सोच रहा होता है या किसी विषय पर वो ध्यान नहीं दे रहा होता है, तो हम उसे टच करते हैं। तो ऐसा सम्प्रेषण को कहते हैं हम हैप्टिक्स सम्प्रेषण। हैप्टिक्स सम्प्रेषण जिसमें हम लोग स्पर्श करते हैं किसी व्यक्ति को। नेक्स्ट है ऑब्जेक्टिक्स। ऑब्जेक्टिक्स क्या होता है? ऑब्जेक्टिक्स सम्प्रेषण जो होता है इसमें वस्तुओं का प्रयोग किया जाता है किसी चीज़ को बताने के लिए। जैसे कि एक अध्यापक होता है, तो अध्यापक अगर ब्लैक बोर्ड पे कुछ लिखता है तो उसको वो एक डंडे से समझाता है, एक डंडे से समझाता है। तो डंडे से जब वो समझा रहा है किसी भी चीज़ों को, तो वो सम्प्रेषण में एक डंडे का इस्तेमाल कर रहा है। तो जब भी किसी बातों इत्यादि को व्यक्त करने के लिए किसी वस्तु का इस्तेमाल किया जाता है, वस्तु का प्रयोग किया जाता है, तो उसे हम कहते हैं ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्टिस, ऑब्जेक्टिस। तो ये चीज़ भी याद रखें। सिर्फ डंडा ही नहीं, इसमें कई सारी चीज़ें आ जाती हैं जिसमें, जिससे कि विचारों को अभिव्यक्त किया जाता है। नेक्स्ट है ऑलफैक्ट्री। ऑलफैक्ट्री नहीं होगा, ऑलफैक्टिक्स होगा यहाँ पर, olfactics, T I C S, olfactics. इसमें क्या होता है, इसमें जो विचार होते हैं वो अभिव्यक्त करने के लिए किसी भी शब्द की आवश्यकता नहीं होती है। इसमें किसी चीज़ की महक या गंध के द्वारा ही व्यक्ति जो होता है विचारों को जान जाता है। विचारों को जान जाता है का मतलब यह है कि एग्जाम्पल मैं आपको देता हूँ। जैसे मान लो पड़ोसी के घर में अगर कोई चीज़ बन रही होती है, उसके घर में अगर कुछ बन रहा होता है, तो जो महक होती है, महक को सूंघ कर कहें, स्मेल करके ही वो ये जान जाता है कि उसके घर में ये चीज़ बन रही है। तो अब क्या है कि इसमें एक जो जिसका घर है, जिसके घर में ये बन रही है, उसने उसे कुछ नहीं बताया दूसरे व्यक्ति को, लेकिन फिर भी इस व्यक्ति को इस बात का पता चल गया। तो ऐसे ऐसे सम्प्रेषण को हम कहते हैं ऑलफैक्टिक्स या ऑलफैक्टिक्स, ठीक है ना। तो इसे ही कहते हैं इंग्लिश में भी और हिंदी में भी। तो ये चीज़ आपको सारी के सारी याद रखनी है। तो इसमें महक व गंध के द्वारा हम जो है विचारों का पता करते हैं, विचारों व भावनाओं को जानते हैं। और ऑब्जेक्टिक्स में हम किसी वस्तु का इस्तेमाल करके विचारों का को एक व्यक्ति से दू, दूसरे व्यक्ति तक पहुंचाते हैं। और हैप्टिक्स में क्या होता है, हम स्पर्श के द्वारा एक व्यक्ति को दूसरे व्यक्ति तक कुछ भावनाएं व विचार बताते हैं या पहुंचाते हैं। ओके, और फिर मैंने बताया था एक्यूलेसिक्स, एक्यूलेसिक्स में मैंने बताया था कि इसमें हम विचारों और भावनाओं को व्यक्त करने के लिए नेत्रों और पलकों का प्रयोग करते हैं। और पैरालिंग्विस्टिक्स में मैंने आपको बताया कि इसमें हम लोग शब्दों का इस्तेमाल ना, शब्दों और स्वर में जो इत्यादि का अध्ययन करते हैं, शब्दों और स्वर का अध्ययन करते हैं, ठीक है ना। तो ये होता है पैरालिंग्विस्टिक्स। जबकि नेक्स्ट मैंने आपको बताया था मेटा सम्प्रेषण, जिसमें हम लोग चेहरे की अभिव्यक्ति से विचारों को जानते हैं, भावनाओं को जानते हैं। और फिर था काइनेसिक्स। काइनेसिक्स में मैंने आपको बताया कि आ, किस तरीके से हम हाव भाव इत्यादि से अपने विचारों को दूसरे व्यक्ति तक पहुंचाते हैं।
तो ये है अशाब्दिक सम्प्रेषण के प्रकार। और अगर आपने पहले की हमारी वीडियो नहीं देखी है तो आप उसे ज़रूर देखें, जिसमें मैंने सम्प्रेषण का जो टॉपिक है बहुत ही विस्तार से समझाया था कि सम्प्रेषण क्या होता है और शाब्दिक सम्प्रेषण क्या है, सम्प्रेषण की बाधाएं क्या-क्या होती हैं वगैरह वगैरह। तो पहले की वीडियो आप ज़रूर देखें, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में।